China अमेरिकी farming लैंड खरीद रहा है, अमेरिकी फूड सप्लाई चेन को कम कर रहा है, संभावित रूप से जैव हथियार बना रहा है। China Uncensored आपका स्वागत है, मैं chris chappell हूँ। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी और उसकी राज्य नियंत्रित कंपनियां दुनिया भर में तेजी से कृषि भूमि खरीद रही हैं और वे इसे किसी भी अन्य देश की तुलना में तेजी से कर रहे हैं। 2011 और 2020 के बीच चीन ने दुनिया भर में लगभग 70 लाख हेक्टेयर कृषि भूमि खरीदी। यूके से फर्मों ने लगभग 2 मिलियन हेक्टेयर खरीदा, जबकि यूएस और जापानी फर्मों ने 10 लाख हेक्टेयर से कम खरीदा। उदाहरण के लिए 2013 में चीन ने यूक्रेन का 5% हिस्सा खरीदा था। यह सब खेत था, मूल रूप से मैसाचुसेट्स के आकार का। एफवाईआई करें, वो खरीदारी Xinjiang production and construction corps द्वारा की गई थी, एक कंपनी जिसे अमेरिका ने उइगरों के नरसंहार में शामिल होने के लिए मंजूरी दी है। चीनी कंपनियां अफ्रीका में भी जमीन खरीद रही हैं। उदाहरण के लिए ओसो Democratic Democratic Republic of Congo में चीनी ताड़ के तेल का उत्पादन दुनिया के दूसरे सबसे बड़े वर्षावन में बड़े पैमाने पर वनों की कटाई का कारण बन रहा है। वास्तव में चीन वनों की कटाई से जुड़ी वस्तुओं का दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फाइनेंसर है। और जिम्बाब्वे में वे चीन को निर्यात के लिए गोमांस का उत्पादन कर रहे हैं, जो न तो एक स्थायी और न ही उस देश में कृषि भूमि का बुद्धिमान उपयोग है जहां लोग बुनियादी स्टेपल की कमी के भूखे रहते हैं। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की अनर्गल भूख के कारण बहुत सारे लोग भूखे रह रहे हैं। चीन दुनिया के आधे अनाज की जमाखोरी कर रहा है, जिससे कीमतें बढ़ रही हैं। और अमेरिका में कृषि भूमि का चीनी अधिग्रहण विवाद पैदा कर रहा है, खासकर जब उन्होंने एक महत्वपूर्ण अमेरिकी सैन्य अड्डे के ठीक बगल में कृषि भूमि खरीदी। वापसी पर स्वागत है। मुझे लगता है अमेरिकी कृषि भूमि को कोई और नहीं बल्कि तेजी से खरीद रहा है, bill gates. हाँ, वो अमेरिका में सबसे अधिक कृषि भूमि के मालिक हैं। लेकिन चीनी शासन अमेरिकी कृषि भूमि भी खरीद रहा है। हाल ही में नॉर्थ डकोटा में अमेरिकी वायुसेना के ड्रोन बेस से सड़क से सिर्फ 12 मील नीचे के क्षेत्र में। माना जाता है कि यह आधार देश की कुछ सबसे परिष्कृत सैन्य ड्रोन तकनीक का घर है। एक चीनी कंपनी जो स्वाद बढ़ाने और चीनी के विकल्प में माहिर है, फूफेंग ग्रुप द्वारा farmland को दो डॉलर और साठ सेंट मिलियन डॉलर में खरीदा गया था। इससे काफी लोगों में हड़कंप मच गया है। वायुसेना के एक अधिकारी के अनुसार आधार के करीब एक चीनी फर्म एक महंगा राष्ट्रीय सुरक्षा जोखिम पेश करेगी जो संयुक्त राज्य के रणनीतिक लाभों को गंभीर नुकसान पहुंचाएगी और द्विदलीय चिंता है।
रिपब्लिकन सेनेटर केविन क्रैमर ने कहा, मुझे लगता है कि हम इस बात की बहुत कम सराहना करते हैं कि वे जानकारी एकत्र करने, डेटा एकत्र करने, नापाक तरीकों से इसका उपयोग करने में कितने प्रभावी हैं। और सीनेट इंटेलिजेंस कमेटी के अध्यक्ष डेमोक्रेटिक सेनेटर मार्क वार्नर ने कहा, हमें अमेरिका के आसपास के सैन्य ठिकानों जैसे संवेदनशील स्थलों के करीब के स्थानों में चीनी निवेश के बारे में गंभीरता से चिंतित होना चाहिए। अब आप पूछ रहे होंगे कि चीनी कंपनियाँ सैन्य ठिकानों के पास अमेरिकी कृषि भूमि क्यों खरीद सकती हैं? चीनी कंपनियाँ अमेरिकी कृषि भूमि बिल्कुल क्यों खरीद सकती हैं? ठीक है, मैं पहले यह कहना चाहता हूँ कि चीन के पास इतनी अमेरिकी कृषि भूमि नहीं है। यूएसडीए की इस रिपोर्ट के अनुसार चीनी निवेशकों के पास अमेरिका में 350 000 एकड़ से ज्यादा जमीन है, लेकिन यह सभी विदेशी स्वामित्व वाली भूमि का एक प्रतिशत से भी कम है और विदेशी खुद की भूमि ही अमेरिकी कृषि भूमि का केवल 2.7 प्रतिशत हिस्सा बनाती है। तो क्या चिंता का कोई कारण है? खैर, यूएस चीन आर्थिक और सुरक्षा समीक्षा आयोग की यह हालिया रिपोर्ट यही पता लगाना चाहती थी। इसने चिंता के पाँच प्रमुख क्षेत्रों की पहचान की। एक सैन्य ठिकानों से निकटता है। मैंने उनमें से कुछ समस्याओं के बारे में पहले ही बात कर ली है। एक और चिंता यह है कि चीन जितना हम जानते हैं उससे अधिक अमेरिकी भूमि का मालिक हो सकता है। संघीय रिपोर्टिंग आवश्यकताएँ बहुत कठोर नहीं हैं। चीनी कंपनियाँ मुखौटा कंपनियों और साझेदारियों के जरिए स्वामित्व का एक जटिल जाल बना सकती हैं और उल्लंघन पाए जाने पर भी अमेरिकी सरकार के पास प्रवर्तन तंत्र नहीं है। फिर वहाँ है जिसे रिपोर्ट अन्य भूमि कहती है। वह भूमि दलदल, दलदल या नंगे चट्टान जैसे अवर्गीकृत उपयोगों के साथ है। इसमें प्राकृतिक आर्द्र भूमि या इसके माध्यम से चलने वाले जल स्रोतों के साथ संपत्ति शामिल हो सकती है। तो तकनीकी रूप से खेत नहीं। 2013 में यूएसडीए ने बताया कि अन्य भूमि ने चीनी खरीद का 78 प्रतिशत हिस्सा बनाया। इसमें से कुछ भूमि को कृषि उपयोग के लिए परिवर्तित किया जा सकता है। जैसा कि रिपोर्ट में उल्लेख किया गया है, यूएसडीए को विदेशी खरीदारों को भूमि उपयोग में किसी भी बदलाव पर रिपोर्ट करने की आवश्यकता है, लेकिन प्रवर्तन की कमी इसे उपेक्षा के लिए परिपक्व क्षेत्र बनाती है। तो फिर हमें वास्तव में इस बात का भी अच्छा अंदाजा नहीं है कि अमेरिका में चीन के पास कितनी कृषि भूमि है। अगली समस्या अमेरिकी आपूर्ति श्रृंखलाओं पर नियंत्रण है। आप जानते हैं कि चीन दुनिया की अधिकांश चिकित्सा आपूर्ति कैसे करता है? वो वास्तव में अमेरिका को काटने के लिए वापस आया जब कोविड की शुरुआत हुई। कल्पना कीजिए कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के पास कितनी शक्ति होती अगर वो हमारे द्वारा खाए जाने वाले भोजन को नियंत्रित करती। 2013 में एक चीनी फर्म ने अमेरिका के सबसे बड़े पोर्क उत्पादक स्मिथफील्ड फूड्स को खरीदा और सौदे के बाद उसी चीनी कंपनी ने कई प्रसंस्करण सुविधाएँ, खेत, अनाज लिफ्ट और अन्य अमेरिकी संपत्तियाँ खरीदी, जिसने कंपनी को कई अमेरिकी आपूर्तिकर्ताओं और सेवा प्रदाताओं को काटने की अनुमति दी। मूल रूप से स्मिथफील्ड की खरीद ने न केवल चीन को सुअर का मांस दिया, इसने चीन को पोर्क से संबंधित आपूर्ति श्रृंखलाओं के विशाल पारिस्थितिकी तंत्र पर नियंत्रण दिया। और क्या हम वास्तव में चाहते हैं कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी बेकन को घर लाए?
तो हमें अपनी सीमाओं के भीतर उगाए गए खाद्य पदार्थों का निर्यात करने के लिए मजबूर किया जा सकता है और हमारे अपने उपयोग के लिए है। पिछले महीने उन्होंने एक बिल पेश किया जो चीन को अमेरिकी farmland खरीदने से रोकेगा। यह पिछले साल पेश किए गए पिछले बिल के समान है। कि गोली मार दी। किसी कारण से यह एक ऐसा मुद्दा है जिस पर सरकार सहमत नहीं हो सकती है। चिंता का एक अन्य क्षेत्र बौद्धिक संपदा की चोरी है। संयुक्त राज्य अमेरिका आनुवंशिक रूप से संशोधित फसलों का दुनिया का सबसे बड़ा निर्यातक है। यह एक अरब डॉलर का उद्योग है और चीन चाहता है, लेकिन अपने स्वयं के बीजों पर शोध और विकास की परेशानी और खर्च से गुजरने के बजाय चीन केवल अमेरिका से तकनीक की चोरी कर रहा है। रिपोर्ट के अनुसार चीन में बढ़ते जीएम फसल उद्योग को संरक्षित अमेरिकी बीज लाइनों तक पहुंच से बहुत लाभ होगा, जिन्हें विकसित होने में कई साल और संसाधन लगते हैं। लेकिन यह इसका सबसे बुरा भी नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या चीन द्वारा जीएमओ को हथियारबंद करने का जोखिम है। यदि चीन को अमेरिकी बीजों की समझ हासिल हो जाती है तो वह कुछ प्रकार के तुषार पैदा करके जैव युद्ध का संचालन कर सकता है जो यूएस फसलों को नष्ट कर सकता है। उदाहरण के लिए, जैव प्रौद्योगिकी विशेषज्ञों ने माना है कि कवक बीजाणुओं को मुख्य फसलों को लक्षित करने के लिए जैविक युद्ध एजेंटों के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे अकाल पड़ सकता है। और याद रहे, चीन अनाज की जमाखोरी करता रहा है। बहुत अच्छा ब्लैकमेल अगर कहा जाए तो चीन ने ताइवान पर आक्रमण किया। यदि सेना ताइवान की सहायता के लिए आती है तो चीनी शासन अमेरिकी कृषि भूमि को धमकी दे सकता है। हम सभी को टेबल पर खाना रखने में बहुत मुश्किल हो सकती है। तो तुम क्या सोचते हो? अपनी टिप्पणी नीचे दें। एक बार फिर मैं chris chappell हूँ, अगली बार मिलते हैं।